तूफान को आना है, आकर चले जाना है। बादल है ये कुछ पल का, छाकर ढल जाना है। परछाइयाँ रह जाती रह जाती निशानी है। ज़िंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। आ एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। ज़िंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है, तेरी मेरी कहानी है। नमस्कार दोस्तों, सत श्री अकाल, आदाब। आज हम जिनके बारे में बात करना जा रहे हैं, देश उनके बारे में जानना चाह रहा है। आज हम लोग बात करेंगे आदरणीय गीत ऋषि श्री santosh anand जी के बारे में। आज देश या विदेश का बच्चा बच्चा भी ये जानना चाह रहा है कि santosh anand जी की ज़िंदगी कैसी है, santosh anand जी का पास्ट कैसा था। एक छोटी सी biography में आज हम santosh anand जी के बारे में कुछ जानने की कोशिश करेंगे। गीत ऋषि का जन्म सन 1939 5 मार्च को बुलंदशहर के एक कस्बे सिकंदराबाद में हुआ, जो कि उत्तर प्रदेश में है। गीत ऋषि का जन्म एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ। अच्छा खासा परिवार था, खाते पीते लोग थे, कोई परेशानी नहीं थी। गीत ऋषि पांच बच्चों में दूसरे नंबर पर थे, लेकिन कहा जाता है कि उनका जीवन हमेशा संघर्षों में गुजरा। गीत ऋषि बचपन से ही कविताएं करने का शौक़ रखते थे, लेकिन कविताएं देशभक्ति से ओतप्रोत होती थीं। उस समय देशभक्ति का वैसे भी शंखनाद गूंज रहा था। गीत ऋषि अपने स्कूल में बढ़ चढ़ कर हिस्सा, अपने स्कूल के मंच के कार्यक्रमों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे, पर कविताएं हमेशा देशभक्ति से ही गूंजा करती थीं। गीत ऋषि जब रामलीलाएं हुआ करती थीं तो उसमें हनुमान और लक्ष्मण का किरदार भी निभाया करते थे। गीत ऋषि की प्रारंभिक शिक्षा सिकंदराबाद में ही हुई थी। बाद में उन्होंने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से अपनी शिक्षा को पूर्ण किया। चौदह साल की उम्र में गीत ऋषि को पोलियो मार गया, जिसमें उनकी एक टांग खराब हो गई। उस समय ऐसा कहा जाता है कि गीत ऋषि के पिता ने ये कहा कि अब ये क्या करेगा, इसकी तो एक टांग खराब हो गई। ये बात गीत ऋषि के मन में घर कर गई, लेकिन उन्होंने कभी इस बात को किसी से कहा नहीं। गीत ऋषि अपनी मेहनत को जारी रखते हुए कविता पाठ किया करते थे, छोटे मोटे मंचों पर जाया करते थे। मेहनत करते करते गीत ऋषि ने दिल्ली में सरकारी नौकरी भी हासिल की और वह लाइब्रेरियन के पद पर सरकारी स्कूल में काम करने लगे। साथ के साथ कार्यक्रम उनके कवि सम्मेलन जारी रहे, लेकिन अभी तक गीत ऋषि की पहुंच दिल्ली से दूर थी। कहा जाता है शुरू में गीत ऋषि अपनी कविताओं का कोई पारिश्रमिक भी नहीं लिया करते लिया करते थे। सन पैंसठ में गीत ऋषि का विवाह श्रीमती राज दुलारी आनंद से हो गया और गीत ऋषि गीत ऋषि जो थे वो तो दिल्ली में रहा करते थे और श्रीमती जी सिकंदराबाद में रहा करती थी कुछ साल। तो गीत ऋषि वीक डेज़ में यानी सैटरडे और संडे में सिकंदराबाद जाया करते थे। दिल्ली से एक बार कवि व्यास ने उनको आ, लाल किले के लिए आमंत्रण दिया। फिर गीत ऋषि ने लाल किले पर कविता जब पाठ कविता पाठ जब किया तो कभी भी गीत ऋषि आदरणीय गीतकार श्री santosh anand जी ने santosh anand जी ने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। सन सिक्सटी नाइन में गीत ऋषि अपनी वाइफ को दिल्ली लेकर आ गए। दोनों किराए के मकान में रहा करते थे। धीरे धीरे Geetkaar santosh anand जी का नाम कवियों में बढ़ने लगा। गीत ऋषि के एक मित्र मनोज कुमार जी के यहाँ मैनेजमेंट का दिल्ली में काम देखा करते थे। बात उन दिनों की है जब उपकार की शूटिंग ख़त्म हो गई थी और पूरब और पश्चिम ख़त्म पे ही थी। मेरा नाम जोकर की शूटिंग के लिए मनोज कुमार जी दिल्ली आए हुए थे। उसी समय गीत ऋषि के मित्र जो कि मनोज कुमार जी के यहाँ काम किया करते थे, वो एक बार मनोज कुमार साहब के सामने गीत ऋषि का कोई गीत गुनगुना रहे थे। मनोज कुमार जी ने वो गीत सुन लिया और उनसे कहा, ये गीत किसने लिखा है? समय रात का था। संतोष जी के मित्र ने उन्हें बताया, ये मेरे दोस्त का गाना है, वो कवि है। मनोज जी ने उनको कहा, इसी वक्त उसको मेरे पास लेकर आओ।
संतोष जी के मित्र उनके घर पर पहुंच गए। मिंटो रोड पर संतोष जी रहा करते थे। ये बात 69 की है। तब तक बच्चे नहीं थे संतोष जी के। संतोष जी की संतान बहुत बहुत देर में हुई थी। तो फिर उनके मित्र वहाँ पर गए। रात का वक्त था, क्योंकि फिल्मी दुनिया रात को जागती है, लेकिन संतोष जी उस समय तक इस चीज़ से बहुत दूर थे। तो santosh anand जी की धर्मपत्नी ने कहा, इस वक्त ये नहीं जाएंगे, कल ले जाना। अगले दिन संतोष जी के मित्र उन्हें मनोज कुमार साहब के पास लेकर गए। संतोष जी ने रात तक उन्हें एक गीत सुनाया और उस समय पूरब और पश्चिम लगभग लगभग पूरी हो चुकी थी और गीत भी सारे गाने सारे गाने फिल्म में लग चुके थे। लेकिन मनोज कुमार जी को एक गीत इतना पसंद आया जो कि उन्होंने पूरब और पश्चिम में लिया। फिल्म गीत था पूर्वा सुहानी आई रे। मनोज कुमार जी ने santosh anand जी को इंट्रोडक्शन करके प्रस्तुत किया फिल्म इंडस्ट्री के सामने और कहा जाता है वो गीत आज तक का सुपर डुपर हिट था। santosh anand जी का फिल्मी दुनिया में पहला गीत था पूर्वा सुहानी आई रे। यहीं से santosh anand जी की एंट्री फिल्मी दुनिया में हो गई। मनोज कुमार जी उनके गुरुदेव थे। उसके बाद शोर, रोटी कपड़ा और मकान, क्रांति और santosh anand जी से मनोज कुमार साहब इतने प्रेरित थे कि उन्होंने santosh anand जी के नाम पर फिल्म ही बना डाली। फिल्म का नाम था संतोष। santosh anand जी को जब पहला फिल्म फेयर अवार्ड मिला था, सन पिछहत्तर की बात है, उसी समय उनके घर पुत्र रतन हुआ। बच्चे का नाम संकल्प आनंद रखा गया और santosh anand जी को अपना पहला फिल्म फेयर मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगी फिल्म रोटी कपड़ा और मकान के लिए मिला। उस समय santosh anand जी का रुतबा इतना बड़ा था कि कह नहीं सकते। उसके बाद राज कपूर साहब ने प्रेम रोग में उनसे गाने लिखवाए। ये गलियां ये चौबारा आज तक का शादियों का सबसे फेमस सॉन्ग है। मैं आपको एक बात बता देना यहाँ पे बहुत ज़रूरी समझती हूँ कि santosh anand जी ने अपनी ज़्यादातर फिल्में लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी के साथ की हैं, लेकिन जो पहली फिल्म जिससे वो इंट्रोड्यूस हुए थे फिल्म इंडस्ट्री में, उसके संगीतकार थे कल्याण जी आनंद जी। बाद में मनोज कुमार साहब ने भी रोटी कपड़ा और मकान हो, चाहे शोर हो, चाहे क्रांति हो, चाहे संतोष हो, उसमें एलपी का म्यूज़िक था। एलपी की जोड़ी में जोड़ी के साथ santosh anand जी की ट्यूनिंग बहुत अच्छी थी। बाद में प्रेम रोग है, प्यासा सावन थी, जख्मी शेर थी, सूर्या, बड़े घर की बेटी, इस तरीके की फिल्मों में आनंद साहब ने गाने लिखे। santosh anand जी को दूसरा फिल्म फेयर अवार्ड प्रेम रोग के लिए मिला। प्रेम रोग के लिए उन्हें ये गलियां ये चौबारा के लिए फिल्म फेयर अवार्ड नहीं मिला था, उन्हें मिला था मोहब्बत है क्या चीज़ के लिए फिल्म फेयर अवार्ड।
उसके बाद santosh anand, santosh anand जी ने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। मेरा जवाब जो कि डेब्यू किया था जैकी श्रॉफ, जैकी श्रॉफ और मीनाक्षी शेषाद्री ने हीरो फिल्म में, उसके बाद उन्होंने मेरा जवाब में एक साथ रोल किया था। उसके लिए santosh anand जी ने गीत लिखे थे। वो गाने भी बहुत फेमस हुए थे। बाद में santosh anand जी ने टी सीरीज़ के लिए भी गाने काफ़ी लिखे, जिसमें तहलका थी और उनकी एक फिल्म काफ़ी फेमस हुई थी संगीत, जिसमें माधुरी दीक्षित जी और जैकी श्रॉफ जी थे। ओ रब्बा कोई तो बताए प्यार होता है क्या, जैसा मुझे हो गया सबको होता है क्या, ये गीत, इस फिल्म के सारे गीत santosh anand जी ने लिखे थे। और भी फिल्में थी टी सीरीज़ की, जैसे नागमणि, और एक फेमस एल्बम का गीत था जो कि जुनून में लिया जाना था पहले, किसी कारणवश वो लिया नहीं गया था। संगीतकार थे नदीम श्रवण। वो, वो गीत था जो प्यार कर गए वो लोग और थे, जो प्यार कर गए वो लोग और थे, दिल में उतर गए, दिल में उतर गए वो लोग और थे, जो प्यार कर गए वो लोग और थे। उसी समय बड़े घर की बेटी, सूर्या, रणभूमि, इस तरीके की बड़ी-बड़ी फिल्में santosh anand, santosh anand जी ने की। तहलका में भी santosh anand जी के गीत थे। उस गीत को आज तक याद किया जाता है, दिल दीवाने का डोला दिलदार के लिए। बाद में फिर एक फिल्म आई जिसमें राज कपूर, रा, राजकुमार साहब और नाने, नाना पाटेकर जी थे, यानी फिल्म थी तिरंगा, जिसके गाने ये आन तिरंगा है ये शान तिरंगा है, इस फिल्म के सारे गाने santosh anand जी ने लिखे थे। बदकिस्मती से उसी समय लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी का देहांत हो गया। उस चीज़ ने santosh anand जी को अंदर तक तोड़ दिया। santosh anand जी ने उस वक्त लगभग लगभग, ये मेरे ख्याल से सतानवे की बात थी, फिल्मों से रिटायरमेंट सा ले लिया था। लेकिन फिर भी फिरोज़ खान साहब ने उनको वहाँ पर बुलाया और प्रेम अगन santosh anand जी की लास्ट फिल्म थी। 98 में, 98 में santosh anand जी ने प्रेम अगन के लिए गाने लिखे, जिसका म्यूज़िक अनु मलिक ने दिया था। उसके बाद santosh anand जी लगातार मंच पर रहे, अपनी कविता साधना को हमेशा अपनी तपस्या की तरह लिया और प्रोग्रामों में जाते रहे। जब भी santosh anand जी से पूछा जाता था आप फिल्मों में गीत क्यों नहीं लिखते हो, तो उन्होंने ये कहा कि मेरी ट्यूनिंग एलपी के साथ बहुत अच्छी थी और अगर मुझे कोई संगीतकार इस तरीके का मिलेगा जो मेरे गाने को पूरी शिद्दत के साथ एक अच्छी धुन के साथ प्रस्तुत करेगा, उसके साथ मैं काम करना ज़रूर चाहूँगा। santosh anand जी ने हमेशा कहा कि वो ए आर रहमान जी के साथ काम करना चाहते हैं।
संतोष जी अपने कविता में लगे रहे और उनकी नौकरी भी जारी थी। 2000 में वो सेवानिवृत्त हो गए थे अपनी नौकरी से। उसके बाद उन्होंने पूरे अपने फ्री टाइम में फ्री टाइम अपना पूरा मंच को दिया। santosh anand जी के तीन बच्चे हैं, स्वर्गीय संकल्प आनंद जी, shelly anand और श्वेता आनंद। santosh anand जी ने बड़ी मन्नतों के बाद अपने पुत्र रतन को प्राप्त किया था। फैमिली बहुत अच्छी चल रही थी, कोई परेशानी नहीं थी, सब अच्छे से रह रहे थे। संकल्प जी भी सरकारी नौकरी करते थे, उनकी विवाह भी हो गया था। पर कुछ ऐसा हुआ, एक वो हादसा था 2014 में संतोष जी ने अपने बेटे और बहू को खो दिया। अब santosh anand जी के पास उनकी दो दो बेटियां और एक छोटी सी पोती रह गई थी। इन चीज़ों ने संतोष जी को बिल्कुल बिल्कुल तोड़ दिया अंदर तक। फिर भी उन्होंने अपना हौसला कभी कम नहीं किया। वो आज तक कवि सम्मेलनों में जाते हैं और जितना उनका पारिश्रमिक होता है वो लेते हैं। पर यह सही कहा है किसी ने कि संघर्ष किसी किसी का उम्र के साथ कम होता है, मगर गीत ऋषि का संघर्ष उम्र के साथ बढ़ता ही चला गया। santosh anand जी ने 25 फिल्मों के लिए बहुत सारे ढेर सारे गीत लिखे हैं, जिनमें से दो फिल्मों के लिए उन्हें फिल्म फेयर अवार्ड मिला गया है। santosh anand जी ने विदेश यात्राएं भी खूब की हैं, जिसमें यूएस हो, दुबई हो, मस्कट, मॉरिशस। santosh anand जी को आज भी कवि सम्मेलनों में विदेशों में भी बुलाया जाता है, जहां वो अपनी सुविधा के अनुसार जाया करते हैं। santosh anand जी को दादा साहब फाल्के फाउंडेशन अवार्ड मिला है, दो बार फिल्म फेयर अवार्ड मिला है, यश भारती अवार्ड, निराला अवार्ड और इस तरीके के बहुत सारे अवार्ड मिले हैं। लेकिन आज भी santosh anand जी को वो नहीं मिल सका जो कि वो डिज़र्व करते हैं। santosh anand जी अपनी फैमिली के साथ दिल्ली में रहते हैं, अपना दर्द किसी को नहीं बताते हैं और आज भी अपना दर्द गीतों के द्वारा, अपने कलम के द्वारा कागज़ों पे उतार देते हैं। हाल ही में इंडियन आइडल में santosh anand जी आए थे, जिसको देख के देश पूरा भावुक हो गया। देश क्या विदेश में रहने वाले भी भावुक हो गए और अपार जनता का प्यार santosh anand जी को मिला।
यही स्नेह और सम्मान santosh anand जी को चाहिए, दया नहीं चाहिए। आज भी अगर जनता का प्यार उनके साथ रहेगा तो देखिएगा santosh anand जी एक प्यार का नगमा है से भी आगे एक गीत आपको लिख कर देके जाएंगे। हम यही कामना करते हैं कि santosh anand जी के जीवन में संतोष और आनंद दोबारा से लौटे और आप लोगों का स्नेह ही वो लौटा सक लौटा सकता है। जनता का प्यार ही santosh anand जी का संतोष और आनंद है। वे अपनी फैमिली के साथ हैं, फैमिली उनका अच्छे से ध्यान रखती है। वो वहाँ जाते हैं जहाँ उनका सम्मान होता है, जहाँ उनकी कला का सम्मान होता है। वो अगर सुविधा के अनुसार कहीं जा सकते हैं तो वो आज भी जाते हैं। और हम santosh anand जी के शतायु शतायु होने की कामना करेंगे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं आप सबको प्रणाम करती हूँ। इसी सर इसी तरीके से आदरणीय Geetkaar santosh anand जी के लिए अपना सम अपना स्नेह बरकरार रखिए, क्योंकि हमें उनकी बहुत ज़रूरत है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।